आज के वीडियो में हम जानेंगे sodium hypochlorite के बारे में। तो ये जो मार्केट से मिलता है तो ये ब्लीच के नाम से भी आता है और इसको हम हॉस्पिटल में यूज करते हैं, ot के अंदर यूज करते हैं, वार्ड के अंदर और घरों के अंदर भी इसको हम सफाई के लिए यूज करते हैं। ये sodium hypochlorite होता है, ये डिसइनफेक्टेंट का काम करता है। बैक्टीरिया, वायरस, फंगी इन पे अच्छा काम करता है और इनको ये किल कर देता है। और इनकी जो स्पोर्स होते हैं और प्रियॉन्स होते हैं तो उनको ज़रूर ये डिस्ट्रॉय नहीं करता, बाकी बैक्टीरिया, वायरस और फंगी होता है इनको ये डिस्ट्रॉय कर देता है। तो इसका यूज हम डिसइनफेक्टेंट के लिए ot के अंदर यूज करेंगे और जो हमारा पार्ट्स है ot का तो उसको साफ करने के लिए इसका यूज करेंगे। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि किस प्रकार से sodium hypochlorite हमें मिलता है और इसका यूज हम किस प्रकार से करेंगे, इसका जो हम डाइल्यूशन यूज करेंगे, इसका जो कंसंट्रेशन बनाएंगे वो किस प्रकार से बनाएंगे और इसको कितना परसेंट हम यूज करेंगे, तो वो सब इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे।
तो सबसे पहले जानेंगे इसके इंट्रोडक्शन के बारे में, परिचय के बारे में। तो जो sodium hypochlorite रहता है वो कॉमनली ब्लीच के नाम से मार्केट में मिल जाता है और ये sodium hypochlorite के नाम से भी मार्केट में मिल जाएगा। और इसका यूज हम डिसइनफेक्टिंग एजेंट के रूप में करते हैं और ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम डिसइनफेक्टिंग एजेंट का काम करता है। तो ये जितने भी हमारे जो वायरस, बैक्टीरिया, फंगी और माइकोबैक्टीरियम है तो उनके प्रति ये disinfection का काम करेगा। और ये जो हमारा बैक्टीरिया रहता है तो उसके जो स्पोर्स, प्रियॉन्स रहता है तो उन पे ये इतना disinfection का काम नहीं करेगा। अब हम जानेंगे कि इसको किस प्रकार से यूज करेंगे। तो जो sodium hypochlorite रहता है तो वो एक तो आता है ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट में और एक आता है पाँच से छः परसेंट में, जिसे हम हाउस होल्ड ब्लीच के नाम से भी जानते हैं। तो इसका जो बायोलॉजिकल वेस्ट होता है, लिक्विड बायोलॉजिकल वेस्ट, तो उसको आ, हम इसको डिसइनफेक्ट करने के लिए इसका जो डाइल्यूशन है वो करेंगे एक अनुपात दस में।
sodium hypochlorite का घोल बनाने के लिए हम लेंगे एक जार लेंगे, ये हंड्रेड एम एल का रहेगा और ये बड़ा वाला जार है, ये रहेगा एक लीटर का। तो हम जो sodium hypochlorite हमारे पास फाइव परसेंट में है तो उसमें से सौ एम एल ले लेंगे हम sodium hypochlorite और ये अलग डस्टबिन है तो इसके अंदर हम एक लीटर पानी डाल देंगे और इस sodium hypochlorite को इसके अंदर डाल देंगे। तो ये वन रेशियो टेन के हिसाब से हमारा वन परसेंट sodium hypochlorite बन के तैयार है। ये जो घोल हमने बनाया है तो इसको एक हम छड़ी की सहायता से स्टिक लेके इसको थोड़ी देर के लिए हिलाएंगे तो हमारा घोल है जो बन जाएगा।
यदि जो बायोलॉजिकल वेस्ट है तो उसके अंदर जैसे कि ऑर्गेनिक लोड है, जैसे ब्लड, प्रोटीन, लिपिड, तो इसके लिए हम वन परसेंट hypochlorite कंसंट्रेशन वाला सॉल्यूशन यूज करेंगे और जो डाइल्यूशन करेंगे वो वन रेशियो फाइव में करेंगे। अब हम जानेंगे कि जो हम डिसइनफेक्टेंट करते हैं सरफेस को या फिर लिक्विड वेस्ट को, तो उसके लिए हमें मिनिमम कितने टाइम के लिए इसको कांटेक्ट में रखना पड़ेगा। तो जो सोडियम क्लोराइड का जो घोल रहेगा तो उसको हम जो हमारा सरफेस रहेगा ot का, वार्ड का, तो उसको डिसइनफेक्ट करने के लिए मिनिमम वन मिनट के लिए इसको कांटेक्ट में रखना पड़ेगा। और यदि हमें लिक्विड वेस्ट को डिसइनफेक्ट करना है तो उसके लिए इसको कम से कम बीस मिनट कांटेक्ट में रखना पड़ेगा। यदि हम मेटल्स में इसका यूज करेंगे तो उसके बाद में वाटर और इथेनॉल से उनको अच्छे से साफ़ करेंगे। अब हम जानेंगे कि इसको हम जो स्टोर रखेंगे तो कितने टेम्परेचर पर रखेंगे और कितने टाइम तक इसको स्टोर रख सकते हैं। तो इसके लिए हम रखने के लिए दो से आठ डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होना चाहिए और इसको हम छः से लेके एक साल तक, छः महीने से एक साल तक इसको हम स्टोर रख सकते हैं। उसके बाद में ये डिग्रेड हो जाता है, मतलब इसकी जो स्टेबिलिटी है वो कम हो जाती है, तो इसको हम फेंक देंगे, उसके बाद में इसको यूज नहीं करेंगे। Sodium hypochlorite का हम जो घोल बनाते हैं वन रेशियो टेन में, तो उस घोल को हम यूज कर लेंगे। यदि वो घोल कुछ बचता है तो उसको हमें ट्वेंटी फोर आवर्स के भीतर ही इस्तेमाल कर लेना है, क्योंकि ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद में जो ये घोल है वो डिग्रेड हो जाएगा, मतलब वो बेकार हो जाएगा। तो हमें इसका जो यूज है वो चौबीस घंटे के अंदर कर लेना है। अब हम जानेंगे कि इसको हम किस प्रकार से यूज करेंगे और क्या क्या सावधानियां रखेंगे यूज करते समय। तो ये क्या होता है, स्किन कोरोसिव होता है और इरिटेशन वाला होता है और एक्यूट एक्वाटिक टॉक्सिटी इसके अंदर पाई जाती है और ये आई को हमारी को डैमेज कर सकता है, आई में इरिटेशन कर सकता है। तो इसलिए इसको यूज करते समय हमें जो पी पी आता है, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, तो उनका यूज करना है, जैसे कि ग्लव्स पहनना है, मास्क पहनना है, गोगल्स पहनना है। यदि हम लैब में यूज कर रहे हैं तो लैब कोट पहन सकते हैं। Sodium hypochlorite का जब हम यूज करते हैं, यदि ये धोखे से हमारी आंखों में चला जाए तो हमें जो टेप वाटर होता है, नल का पानी, तो उसमें पंद्रह बीस मिनट तक आंखों को धोना चाहिए और आई सर्जन को, आई स्पेशलिस्ट को दिखाना चाहिए।